Friends welcome to Market Traders. आज हम लोग आईटीसी का एनालिसिस करेंगे और देखेंगे आईटीसी में क्या फ्यूचर में मूवमेंट आएगा या फिर नहीं आएगा। आईटीसी में फ्रेंड्स आज का क्लोजिंग आया four hundred forty three rupees ten पैसा पे। स्टॉक ने पिछले एक साल में बहुत भयंकर रिटर्न दे चुका है, नियर अबाउट 200 से लगभग ऑल टाइम हाई आईटीसी ने पाँच सौ रुपये का लगाया, जो कि इस आईटीसी का ऊपर का भी रेजिस्टेंस भी है। अगर स्टॉक फिर से 500 के ऊपर निकलता है तो स्टॉक में एक अच्छा खासा रैली देखने मिल सकता है। लेकिन अभी स्टॉक चल रहा है फोर हंड्रेड फोर्टी थ्री रुपीज़ पे और यहाँ से स्टॉक ने जो 1.5 टाइम का रिटर्न दिया है, जो कि 200 से नियर अबाउट पाँच सौ रुपये गया है, तो थोड़ा बहुत स्टॉक में करेक्शन आना बनता है। तो स्टॉक में अगर आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना है तो स्टॉक में आप नियर अबाउट 400 का वेट करें, 410-20 पे और आप शेयर्स ऐड कर सकते हैं। अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। स्टॉक में एक छोटा सा रेजिस्टेंस, छोटा सा रेजिस्टेंस लगा सकते हैं जो कि 400 के नीचे। अगर 400 के नीचे अगर स्टॉक आने लगा तो फिर से स्टॉक पे थोड़ा बहुत नेगेटिव बन सकता है, नहीं तो स्टॉक में कोई कमी नहीं है, कंपनी बेस्ट है। अगर स्टॉक में फिर से 500 के ऊपर निकलता है स्टॉक तो एक अच्छा खासा रैली मिल सकता है, जो कि स्टॉक को 600, 700 इवन 800 तक भी पहुंचा सकता है। Thank you friends.